हलो गाईज परवंगे दिशमाडी नीज तो गाईज आज आज हम बात करेंगे टॉप अपकमिंग सुपर हीरो मुवी के बारे में जो कि 2020 में रिलीज हो रही है इस लिस्ट में मैंने overall सारी सुपर हीरो मुवी को including करा है जो कि Bollywood की भी है, Hollywood की भी है और Marvel DC की भी है ने उसी के साथ मैं इस वीडियो में बताऊंगा उनकी रिलीजिंग डेट को और order time बताऊंगा कि वो कब-कब रिलीज हो रही है तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को वीडियो को पूरा देखेगा, लिस्ट काफी कमाल की बनी है तो सबसे पहले जो मुवी आ रही है, नम्मर वन पर वो है, What's of Perry ये मुवी रिलीज हो रही है साथ फरवरी 2020 को स्टार्टिंग में 2020 में हमें सबसे पहले DC Universe की मुवी देखने को मिलेगी Words of Perry, इस मुवी में हमें काफी सारे नई character देखने को मिलेंगे साथी साथ Harley Quinn written देखने को मिलेंगी, इस मुवी में जो कर होगा या नई ये अभी कुछ ऐसा confirm नहीं हुआ है, पर ये DC Universe की कुछ different type ये मुवी होने वाली है जिसमें के हमें female character ज़्यादा देखने को मिलेंगे, और important ये movie उनी की उपर ही है उसी के साथ अगली जो movie देखने को मिलेगी 2020 में, इस movie का ना हमें Bloodshot इस movie में main character में नज़र आएंगे विन डीजल, जो की एक different look में नज़र आने वाले है इनकी movie release हो रही है 2020 में Fast and Furious भी, तो finally हमें दो movie तो देखने को मिलेंगी ये कोई superhero तो नहीं है, पर काफी different type का character है और Bloodshot काफी ज़ादा अच्छा character है, इसकी पहले comic book आती थी और finally अब इसकी हमें movie भी देखने को मिलेगी, तो काफी ज़ादा कमाल की movie है देन उसके साथ अगली movie है The New Mutants, ये movie release हो रही है 3 April 2020 को इस movie में सबसे बड़ी problem ये थी, कि ये movie की releasing date काफी ज़ादा change करी गई और then इस movie में दिक्कत आ रही थी इसकी script में, जिस कारण इसे reshoot करना पड़ा और इसकी schedule को बार बार change करना पड़ा काफी वैंस का मानना है अगर इस movie को release नहीं करते हैं, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा आपका क्या मनना है मुझे comment शक्स हमें ज़रूर बताना और उसके बाद जो अगली movie है हमारी सबकी favorite, Black Widow Marvel Cinematic Universe की female की ये second movie कह सकते हैं आप, जो की काफी कमालगी जाने वाली है एक माई 2020 को ये movie release हो रही है, जो की Civil War के time की story होने वाली है दैनसी के साथ Black Widow काफी जादा जोस में और काफी जादा action scene में देखने को मिलेंगी इस movie का जो villain होने वाला है, वो है task master, जो की काफी different तरीके से देखने को मिलेगा जो की सबकी fighting style को copy कर लेता है दैन उसके बाद अगली movie है एक और DC Universe की Wonder Woman 1984 ये इसका full title है, ये movie release होगी 5 जून 2020 को तो ये भी movie सबकी favorite होने वाली है all time क्योंकि इससे पहला पहला जो part तो वो कभी जाद अच्छा गया था पर इन इन्दी में release नहीं करा गया इस movie का villain है Cheetah, जो की Wonder Woman से fight करेगा वैनम के बाद Morvius, ये movie release हो रही है 30 July 2020 को जो की Vampire, जैसे आपने Blade movie अगर देखी, Marvel की तो उससे कुछ अलग different हमें देखने को मिलेगा इस Sony Universe में तो वैनम, Morvius, कुछ ना कुछ तो connection होगा और आने वाले time में Morvius भी भड़िया movie होने वाली है वैनम के साथ अगली movie हमें देखने को मिलने वाली है Venom 2, जो की release हो रही है 2 October 2020 को वैनम का तो सब ने पहला पार देख गई है और इस movie में जो actual में villain होने वाला है वो है Carnage जो की Venom का जानी दुश्मन है, comic book में, cartoon tv series में और movies में भी, Carnage अब हमें Venom 2 में पहली बार देखने को मिलेगा live action में, जो की सभी इंतिजार कर रही है और Venom 2 all time भी favorite होने वाली है, मेरी भी क्योंकि पहला बादी में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था उसके बाद Marvel की एक और movie जो की है The Internals ये movie release हो रही है, 6 November 2020 को ये भी काफी लाजवाब movie है और देन इसमें हमें Space God देखने को मिलेंगे और काफी बड़े-बड़े character देखने को मिलेंगे और Marvel का पुनाना time देखने को मिलेगा जी हाँ, इसका universe से कोई संबन्द नहीं होगा timeline बले हो थोड़ी वोई रहेगी बहुर इसमें इत्ते बड़े-बड़े character देखने को मिलेंगे अगर वो मर भी जाए तो उनकी body से पूरा home planet बन सकता है उसके बाद Bollywood की last movie Super Hero Crash 4 ये movie दो पार्ट में release हो रही है इसका पहला पार्ट रिलीज हो रहा है comment section में ज़रूर बताना और अपनी personal list बताना कि आपको cause movie के लिए wait कर रहे हो तो guys कैसा लगा update? कैसा लगा वीडियो? अगर आप इई वीडियो यूटूब पे देखे तो में चनल को सब्सक्राब करें फेस्बूक पे देखरो पेच को लाइक करें पीए लिए माप कुछी वीडियो पतान दाए तो पीडियो लाइक कमें शेयर करो जोबन इस वीडियो को नहीं देखे या तो उस पे आरेन मेंड के हाथ मारो या पेर मारो पर और कुछ मत मानना बाबाई जारो